चलिए क्या कहता है, assume that firm paid tax 30%, tax का रेट है, compute the after tax cost of capital following cases. कहता है ए 14.5 preference share should sold at par. अब इसमें रिडीमेबल और इररिडीमेबल नहीं बताया, तो जब कभी भी रिडीमेबल होगा तो आपको कैसे पता चलेगा, टाइम देगा कि हम इतने दिन बाद उसको रिडीम करेंगे। कुछ नहीं बताया तो सिंपल क्वेश्चन है। तो पॉइंट नंबर वन आपका केपी निकालना है, दैट इज आपका D divided by NP into में हंड्रेड। तो सिंपल सी बात है, डी क्या बनेगा, सौ रुपए का एक फेस वैल्यू मान लोगे, यहाँ पे अजम्पशन रहेगा फेस वैल्यू इज हंड्रेड, तो सौ रुपए है तो fourteen point five divided by hundred, net proceeds into में hundred, that is same answer आ गया फोर्टीन पॉइंट फाइव, इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ। ठीक है, अगले पॉइंट पे चलते हैं। परपेचुअल बॉन्ड, बॉन्ड क्या होता है, डिबेंचर ही एक तरीके से। सोल्ड कूपन रेट थर्टीन पॉइंट फाइव, आप मान लीजिए बॉन्ड भी सौ रुपए का है एक तरीके से, तो आपका पॉइंट नंबर टू, बॉन्ड को ना आप केबी भी बोल देते हैं कई बार, लेकिन मैं केबी, चलो केबी बोल देता हूं, बी फॉर बॉन्ड हो गया ना। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इंटरेस्ट वन माइनस में टी, और ये रिडीमेबल नहीं है, सिंपल सी बात है, तो डिवाइडेड बाय एनपी इनटू में हंड्रेड। सर इंटरेस्ट थर्टीन पॉइंट फाइव है तो थर्टीन पॉइंट फाइव रहेगा, और वन माइनस टी, और टी सवाल में सबसे टॉप पे ही दे दिया था जीरो पॉइंट थ्री, डिवाइडेड बाय आप सौ रुपए का एक मानिए हमेशा इनको, और सॉल्व कर दीजिए तो क्या आ गया यहाँ पे, दूसरे का क्या आ गया। यस, रिकॉर्डेड हमेशा ही अपलोड होती है और हो जाएगी आपकी रिकॉर्डेड। Point seven, nine point four five percentage. चलिए अगले पॉइंट पे आते हैं, पॉइंट नंबर थ्री पे। Point number three, a ten year eight percent thousand पर बॉन्ड सोल्ड नौ सौ पचास। अब हम जो बेच रहे हैं नौ सौ पचास, यानी एनपी है इसके अंदर। इस पॉइंट में अगर आप देखो तो सर इस पॉइंट में एनपी जो है वो नौ सौ पचास है और हजार रुपए का है और आठ परसेंट है, तो हजार रुपए पर बॉन्ड आठ परसेंट। तो यहाँ पे बॉन्ड है, फिर से फिर से बॉन्ड ही है ये, तो क्या फॉर्मूला बनेगा, K B is equal to interest one minus में T divided by NP into में हंड्रेड। सर इंटरेस्ट क्या आएगा, अब हजार पे आठ परसेंट निकालना है, दैट इज अस्सी, और One minus T that is three three zero point three, NP क्या है नौ सौ पचास इंटू में हंड्रेड, तो क्या आ गया इसका आंसर? अस्सी का सत्तर परसेंट डिवाइडेड बाय नौ सौ पचास इंटू में हंड्रेड, ये आ गया फाइव पॉइंट एट नाइन। ये क्या आ गया? फाइव पॉइंट एट नाइन, ठीक है। अब नाइन जीरो भी कर सकते हो इसको, ठीक है। बॉन्ड में टाइम नहीं दे रखा कि देखो रिडीम होगा, प्रैक्टिकल लाइफ में देखोगे तो होगा, लेकिन क्वेश्चन में नहीं दे रखा तो मानेंगे इररिडीमेबल वाला ही सवाल है ये। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। कहता है a common share selling price market में 120 का पी जीरो दे रखा है। अब देखो and paying current dividend, current dividend दे रखा है आपका nine, and share which expected growth eight percent. अब सर यहाँ पे क्वेश्चन में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया कि सर ये डिविडेंड जो है पेइंग करंट डिविडेंड, अब पे करेगा या कर चुका है क्लियर नहीं है, तो बेहतर है आप नोट दोगे इसे डी वन मानते हो डी जीरो, ठीक है। ऐसे सवाल में मैं इसे डी वन मान लेता हूं अपने हिसाब से, मेरे हिसाब से सर डी वन है, अज्यूम है ये मेरा, आप डी जीरो भी अज्यूम कर सकते हो, पेइंग कह रहा है ना इसलिए। तो चलिए यहां से लाइन खींच के इधर आ जाते हैं। पॉइंट नंबर सर ये कौन सा है, पॉइंट नंबर है फोर। क्या होता है हमारा KE, KE is equal to D one divided by P zero और प्लस में जी। तो सर डी वन क्या है, मैं मान रहा हूं इसी को नाइन है, और सर पी जीरो सवाल में दे रखा है एक सौ बीस, और जी क्या है क्वेश्चन में दे रखा है जीरो पॉइंट जीरो एट। तो बताइए क्या आ गया, plus point zero eight, fifteen point five, ठीक है। अब जो बच्चा इसको डी जीरो मानेगा उसका आंसर सेम रहेगा, अलग हो जाएगा, अलग हो जाएगा उस सिचुएशन में। उसका भी आंसर मैं लिख देता हूं। तो डी वन होगा नाइन का एट परसेंट, नाइन इंटू में एट परसेंट और डिवाइड एक सौ बीस और प्लस पॉइंट, उसका सिक्सटीन पॉइंट वन आ जाएगा। अब निकाल लीजिएगा, आपके किताब में I don't know क्या करा हुआ है, आप बुक में देख के बताइए डी वन माना हुआ है डी जीरो माना हुआ है। बुक नहीं लिया, अगली क्लास में बिना बुक के नहीं आना आपको। डी जीरो है डी वन है।
पॉइंट में टेन, अब देखिए टेन ईयर बॉन्ड है तो टेन ईयर आपका बॉन्ड टेन ईयर बाद रिडीम होगा। और एक बच्चे का कहना है, देखो वैलिड क्वेश्चन है, कहता है सर इसके अंदर टेन ईयर बॉन्ड क्या रखा है, तो इसका मतलब तो सर दस साल बाद ये रिडीम होने वाला है। मैंने बिल्कुल सही बात है, लेकिन दस साल बाद रिडीम कितने का होगा इस क्वेश्चन में? नहीं, ये सही बोल रहे हैं, ये ना रिडीमेबल होगा, इररिडीमेबल नहीं होगा। ये वाला आंसर गलत हो गया हमारा, ये वाला आप चेक करिए बुक में क्या आंसर है इसका, ये आंसर गलत हो गया। टेन ईयर का दे रखा था ना, तो मैं दोबारा लिख रहा हूं, पॉइंट नंबर थ्री। मैं डायरेक्ट फॉर्मूला ना लिख के मैं डायरेक्ट क्वेश्चन लिख रहा हूं, स्पेस कम होगा। तो इंटरेस्ट क्या है सर इसके ऊपर आठ परसेंट यानी eighty, one minus T zero point three plus redeemable value हजार होगा हमारा, नेट प्रोसीड्स आठ नौ सौ पचास, नौ सौ पचास, टाइम कितना है दस साल, डिवाइडेड बाय हजार प्लस नौ सौ पचास डिवाइडेड बाय टू। भाई ऑफलाइन वाले बच्चे बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे, उनको पता ही नहीं चल रहा। अगली क्लास में किताब सबसे पहले रहेगा तो एंट्री देंगे क्लास में, नहीं तो नहीं देंगे। चलिए इसको सॉल्व करके बताइए। अस्सी point seven, five point six plus fifty divided by ten, five divided by हजार प्लस नौ सौ पचास डिवाइडेड बाय टू, नौ सौ पचहत्तर। तो five point six plus five divided by नौ सौ पचहत्तर, ये छप्पन होगा, मैंने फाइव पॉइंट सिक्स लिख दिया, सात अठे छप्पन, छप्पन प्लस पाँच डिवाइडेड बाय नौ सौ पचहत्तर। सर ये आ गया सिक्स पॉइंट टू फाइव। ठीक है, अगले पॉइंट पे चलते हैं, प्रेफरेंस शेयर। कहता है क्वेश्चन में fourteen percent preference share hundred rupees का एक है, इशू फाइव परसेंट के माइनस यानी फाइव परसेंट इशू किया है इसने एट फाइव परसेंट प्रीमियम पे, और redeemable at par after six year. Flotation cost जो दे रखा है अमाउंट के टर्म्स में आठ, एंड डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स, ये जो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स है दैट इज सीडीटी, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स क्या है हमारा? सीडीटी। यूज बोथ मेथड, आपको दोनों मेथड से इसको करके दिखाना है, तो दोनों मेथड कौन सा है, एक बार सीडीटी यूज कर लो, एक बार मत करो। पहले आप देखो इस क्वेश्चन को, अगले पेज पे ही करना पड़ेगा इसको, इस पे तो होगा नहीं। यहां तक किसी को डाउट है तो बताइए, मैं नेक्स्ट पेज पे जाऊंगा और दोनों क्वेश्चन करके दिखाऊंगा ये फिर मैं। सर फोर्थ पॉइंट में तो दो होगा ना, पेइंग डिविडेंड है। नहीं, आंसर दिया आपने एक ही लिखना है और उसको अजम्पशन देना है कि हमने ये माना है, बाकी जो अजम्पशन मानोगे वैलिड माना जाएगा, एग्जामिनर उसको चेक करेगा, क्योंकि यहाँ पे क्लियरिटी नहीं होती। सर 80 कैसे आया आपका? 80 ना हजार रुपए का, हजार रुपए का आठ परसेंट दैट इज एटी रुपीज आएगा। हजार रुपए का आठ परसेंट एटी आएगा। फोर्थ पॉइंट में मल्टीप्लाई सौ, अब देखो हंड्रेड ना मैं कई बार मल्टीप्लाई नहीं करता हूं, तो हर किसी में हंड्रेड मल्टीप्लाई होता ही होता है। देखो यहाँ नहीं किया, स्पेस नहीं था, तो आपका हमेशा जो आंसर आएगा परसेंटेज में आएगा, तो उसकी चिंता मत करो, हर बार हंड्रेड मल्टीप्लाई है हमारा। ठीक है, अगले पॉइंट पे चले। अगला पॉइंट आज ही सीखा है, क्या कहता है? फोर्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल है, यानी सर फोर्टीन परसेंट हमारा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल सौ रुपए का एक है, बट इशू जो मैंने किया है, इशू किया है एट अ प्रीमियम और फाइव परसेंट प्रीमियम। आगे क्या कहता है क्वेश्चन में, फाइव परसेंट प्रीमियम के बाद redeemable at par after six year, छह साल के बाद रिडम्पशन होगा, फ्लोटेशन कॉस्ट आठ रुपए, यानी एन की बात करें तो छह साल है और फ्लोटेशन, फ्लोटेशन आठ रुपए। आगे सवाल में हम देखते हैं सर फ्लोटेशन कॉस्ट के बाद डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स सीडीटी पंद्रह परसेंट है, सीडीटी फिफ्टीन परसेंट। फॉर्मूले में आप जाएंगे तो मैंने सीडीटी बताया था कि यहां पे आपका सीडीटी आ जाएगा, इससे पिछले वाले पॉइंट में क्या आ जाएगा सर, कहां गया, एक सीडीटी डिविडेंड में प्लस करना है बस, दैट्स इट। और हालांकि ये पुराने क्वेश्चंस है, बुक में आपके पुराने क्वेश्चन डले हुए हैं, तो उसके हिसाब से मैं आपको बताऊं सच्चाई तो अब एग्जाम में सीडीटी नहीं आएगा आपके, क्योंकि ये पुरानी बात हो चुकी है। सर फॉर्मूला क्या होगा केपी का, KP is equal to D one plus में सीडीटी डिवाइडेड बाय, पहले प्लस कर लेते हैं आरवी और आरवी में minus NP divided by N और इन सभी के डिवाइडेड बाय आरवी प्लस में एनपी डिवाइडेड बाय टू और ये लो हंड्रेड भी लगा दिया। तो फॉर्मूले में पुट करा जाए तो डी क्या है हमारा, चौदह परसेंट है तो चौदह रुपए डी, वन प्लस सीडीटी पंद्रह परसेंट है, वन प्लस में zero point one five plus NP क्या आएगा, देखिए एनपी, एनपी क्या होगा हमारा, सौ का तो था प्लस पांच रुपए प्रीमियम माइनस आठ रुपए का आपका हो गया फ्लोटेशन कॉस्ट, तो ये आ गया नाइन्टी सेवन, सॉरी एनपी है ये तो। रिडीमेबल फ्यूचर में कुछ नहीं बताया तो सौ NP ninety seven divided by N question में छह दे रखा है और आपका नीचे दे रखा है हंड्रेड प्लस में नाइन्टी सेवन डिवाइडेड बाय टू और इनटू में हंड्रेड। सर पहले एक एक करके इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये प्लस है, ध्यान रखिएगा, वन पॉइंट वन फाइव इंटू में फोर्टीन, तो ये आ गया सिक्सटीन पॉइंट वन। अब इसको सॉल्व करते हैं, हंड्रेड माइनस में नाइन्टी सेवन, हंड्रेड माइनस में नाइन्टी सेवन डिवाइडेड बाय सिक्स, ये आ गया जीरो पॉइंट फाइव। अब एक सौ सत्तानवे, one ninety seven divided by two, ninety eight point five into में हंड्रेड तो है ही है, तो सिक्सटीन पॉइंट वन प्लस में point five divided by ninety eight point five into में हंड्रेड, दैट इज आ गया हमारे पास सिक्सटीन पॉइंट एट फाइव। पॉइंट के बाद एक दो ऊपर नीचे हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
अरे आपको ना देखिए मैं पीछे ना, बच्चे पूछ रहे हैं सर फॉर्मूले में आपने लिखा नहीं था, मैंने कहा फॉर्मूला ये है और ये वाला मैंने नहीं लगाया। आपको मैं बता दूँ कि जब सीडीटी आएगा तो दोनों जगह होगा, ठीक है ना। जब सीडीटी आएगा तो दोनों जगह होगा। ये लो मैं लिख देता हूँ। बच्चे कह रहे हैं सर यहाँ सीडीटी होगा ही नहीं, होगा जी होगा, लिख देते हैं। ये लो वन प्लस सीडीटी लीजिए, ठीक है। इसमें दो मेथड से बोला था, एक पीवी फैक्टर से होता है, तो सेकंड मेथड वाला जो पार्ट है ना, जब हम कैपिटल बजटिंग स्टार्ट करेंगे तब करेंगे। आप जब रजिस्टर पर नोट करिएगा तो लिख दीजिएगा सेकंड मेथड पेंडिंग है। इसके अंदर हमें टेबल लिखना, टेबल देखना पड़ता है या कैलकुलेटर पे टेबल निकालते हैं, उसके हेल्प से होता है। बच्चे कह रहे हैं सेवन पॉइंट, अब एक बार इसको टोटल कर लीजिए सभी बच्चे। कुछ कह रहे हैं सिक्सटीन पॉइंट सेवन फाइव आ रहा है, वो पेइंग कह रहा है ना, तो मैंने अजम्पशन ले लिया, पेइंग वाले में अजम्पशन ले सकते हो। सर साइड एट फाइव चेक कर लीजिए एक बार आपके सामने है, ठीक है। एक और पार्ट इसका पेंडिंग है अभी। सिक्स पार्ट में क्या कहता है सर, सिक्स पार्ट में क्या कहता है, 12% डिबेंचर, फेस वैल्यू 1000 है, इसमें रिडीमेबल 5 ईयर है, फ्लोटेशन कॉस्ट 5% है, use both method given tax. तो टैक्स रेट कितने परसेंट हमारा 30% है, तो इसको यहाँ सॉल्व किया जा सकता है मेरे हिसाब से। आ, 6 यही कर देते हैं एडजस्टमेंट। फॉर्मूला क्या कहता है सर, सबसे पहले इंटरेस्ट, तो 1000 पे 12% निकालोगे तो 120, टैक्स है हमारा तो 1 माइनस 0.3 प्लस आपका कहता है 1000 रुपए का है, रिडीमेबल आफ्टर 5 ईयर। नाउ आप क्वेश्चन में देखेंगे कि नेट प्रोसीड्स जो आएगा, पहले रिडीमेबल वैल्यू तो 1000 ही है, माइनस नेट प्रोसीड्स क्या होगा आपका 5% फ्लोटेशन कॉस्ट है, तो 1000 रुपए पे एनपी मैं इसका यहाँ निकाल देता हूँ। एनपी क्या आएगा सर, 1000 और माइनस में 5%, इसी का 5% दैट इज 50, तो 950 आ जाएगा। तो हेयर 950, एन दे रखा है 5 साल और आपका 1000 प्लस 950 रुपए डिवाइडेड बाय 2 इंटू 100। पहले इधर वाले पोर्शन को सॉल्व कर लेते हैं। 84, 84 के बाद देखा जाए प्लस 10 प्लस नौ सौ पिछहत्तर, nine seventy five, eighty four plus ten divided by nine seventy five into में hundred, nine point six four, nine point six four check करिए, बिल्कुल सही। सेकंड मेथड कौन सा है सर, पीबीएफ है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो सेकंड मेथड का आप मार्क कर लीजिए। सिर्फ एक इकलौता यही क्वेश्चन है जहां पे बोला गया है कि दोनों मेथड से बताइए दूसरा मेथड, तो दूसरा मेथड तब समझ में आएगा जब हम पीबीएफ करेंगे कैपिटल बजटिंग के अंदर। अभी फिलहाल और आगे कहीं यूज नहीं है इसका। कोई दिक्कत बताइए इस क्वेश्चन में।